दोस्तों, करोंदा एक ऐसी चीज़ है जिसे देखते ही क्या बच्चे क्या बड़े सभी के मुंह में पानी आ जाता है। जिन लोगों को खट्टी चीज़ें पसंद होती है उन्होंने कभी ना कभी इसका अचार, चटनी, जूस और सब्ज़ी ज़रूर खाई होगी। करौंदे सेहत के लिए बहुत अच्छे होते हैं क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में protein, vitamin C, iron, calcium और फास्फोरस होता है। यह स्वाद के साथ सेहत के लिए भी बहुत लाभकारी होते हैं। आइए जानते हैं karonde ke fayde के बारे में। दोस्तों, करौंदे को हिंदी में करोंदा, करौंदा, करोना, तिमुखिया इत्यादि नामों से जाना जाता है। इसे संस्कृत में करमर्द, सुषेन, क्षीरफेना इत्यादि नामों से जानते हैं। मराठी में इसे करवंद कहते हैं। अंग्रेजी में इसे क्रेनबेरी, बंगाल करंट इत्यादि नामों से जाना जाता है। आपके यहाँ इसे किस नाम से जानते हैं मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए ताकि बाकी लोगों को भी इसके औषधीय गुणों से लाभ हो सके। करौंदे का सेवन करना दांतों और मसूड़ों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके सेवन से दांतों की मजबूती तो बढ़ती ही है, साथ ही में मसूड़े भी स्वस्थ और मजबूत होते हैं। इसके साथ ही ये सांस की दुर्गंध और पायरिया के संक्रमण को दूर करने में भी मदद करता है। दोस्तों, यदि आपको अनिद्रा यानी कि नींद ना आने की बीमारी है तो आपके लिए करौंदे का सेवन काफ़ी लाभदायक हो सकता है। फाइबर से भरपूर करौंदे पेट की समस्याओं के इलाज के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। इसका सेवन करने से पेट के ऊतकों को आराम मिलता है, कब्ज़ और एसिडिटी तो दूर होती ही है, साथ ही लूज मोशन की दिक्कत से भी राहत मिलती है और अपच, गैस, सूजन को ख़त्म करने में मदद मिलती है। साथ ही आंतों को भी स्वस्थ रखने में करोंदा बहुत ही मजबूत भूमिका निभाता है। करोंदा खाने से रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद मिलती है। ये स्वस्थ प्रतिरक्षा प्रणाली का निर्माण करता है। साथ ही इसमें मौजूद आयरन हीमोग्लोबिन की कमी शरीर में नहीं होने देता है। करौंदे को कच्चा यानी कि चटनी के रूप में, सब्जी के तौर पर या जूस के तौर पर सेवन करने से कोलेस्ट्रॉल का स्तर नियंत्रित रहता है। इससे दिल से संबंधित बीमारियां होने का खतरा भी कम होता है। इतना ही नहीं दोस्तों, करौंदे का सेवन करने से वज़न कम करने में भी मदद मिलती है। इसमें फाइबर होने की वजह से इसके सेवन से पेट काफ़ी देर तक भरा सा महसूस होता है, जिससे कुछ और खाने की इच्छा नहीं होती है, जिसकी वजह से वज़न कम करने में मदद मिलती है। करौंदे में मस्तिष्क को तेज़ करने वाले गुण पाए जाते हैं, इसीलिए अगर आप अपनी मेमोरी को तेज़ करना चाहते हैं तो आज से ही करौंदे का सेवन करना शुरू कर दीजिए। अगर आप कमज़ोर हड्डियों की समस्या से परेशान हैं तो करौंदे को डाइट में शामिल करें। करोंदा में कैल्शियम की अच्छी मात्रा पाई जाती है। करौंदे के सेवन से हड्डियों को मजबूत बनाया जा सकता है। करोंदा एक ऐसा फल है जिसे सब्जी और फल दोनों तरह से खाया जा सकता है। एक रिसर्च के अनुसार यह पता चला है कि करौंदे में एंटी ट्यूमर गुण पाए जाते हैं तथा एंटी कैंसर गुण पाए जाते हैं। करौंदे में प्रोथोसाइनिडिन अधिक मात्रा में होता है। ये कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ने से रोकने में मदद करता है।
करौंदे में विटामिन सी और विटामिन ए होता है। विटामिन बालों के लिए अच्छे माने जाते हैं। बालों की ग्रोथ और बालों को चमकदार बनाने के लिए करौंदे के जूस का सेवन करें। करौंदे के जूस का नियमित सेवन करने से बालों को हेल्दी रखा जा सकता है। करौंदे के जूस को दिल के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। दिल की बीमारियों को दूर करने के लिए करौंदे का सेवन आप कर सकते हैं। इससे कोलेस्ट्रॉल का स्तर संतुलित रहता है और हार्ट अटैक जैसे खतरे से बचाने में भी यह मदद करता है। करौंदे एनीमिया रोग में फ़ायदेमंद होते हैं। इसके अलावा करोंदा फल में फ्लेवोनाइड्स, एल्कलाइड्स, टेनिन्स, कैरिसोन और टाइटरपिनोइड्स जैसे असंख्य एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीपियरेटिक, कार्डियोटोनिक और एनाल्जेसिक लक्षणों जैसे महत्वपूर्ण लाभ प्रदान करते हैं। करौंदे का नियमित सेवन करना मानसिक स्वास्थ्य में सुधार के लिए फ़ायदेमंद माना गया है। इसमें विटामिन्स और ट्रिप्टोफैन के साथ मैग्नीशियम की उपस्थिति न्यूरोट्रांसमीटर सेरोटोनिन के उत्पादन को प्रोत्साहित करने में मदद करती है, तो समग्र मानसिक कल्याण को बेहतर बनाने की दिशा में काम करती है। इसी के साथ करौंदे में पेक्टिन की मौजूदगी इसे पाचन में सुधार के लिए फ़ायदेमंद बनाती है। घुलनशील फाइबर पाचन तंत्र के कामकाज में सुधार करता है, जिससे भूख लगने में भी सुधार होता है और असमय भूख नहीं लगती है। कई वैज्ञानिक अध्ययनों के अनुसार करोंदा इन्फ्लेमेशन को कम करने और इसका इलाज करने में मदद करता है। प्रकृति में इन्फ्लेमेटरी होने के कारण फल का सेवन शरीर में टॉक्सिक एजेंट के गठन को दबाने में मदद करता है। करौंदे में पर्याप्त मात्रा में मौजूद विटामिन सी के साथ करौंदे का उपयोग सदियों से बुखार के इलाज के लिए किया जाता रहा है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट भरपूर होने के कारण यह स्वादिष्ट फल संक्रमण से लड़कर बुखार को कम करने में मदद करता है। करौंदे खाने से बुखार को नियंत्रित करने में काफ़ी मदद मिलती है। करौंदे के केवल फल ही नहीं तो इसके बीज, पत्तियाँ तथा इसकी जड़ का भी औषधि के रूप में उपयोग किया जाता है। दोस्तों, आप चाहे तो करौंदे का जूस बनाकर पी सकते हैं। करौंदे का जूस पीने से यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी कि यूटीआई की समस्या दूर हो जाती है, या फिर इसकी चटनी बनाकर खा सकते हैं। करौंदे की चटनी बहुत ही स्वादिष्ट होने के साथ गुणकारी भी होती है और इसे बनाना भी आसान है। तो चलिए फटाफट करौंदे की स्वादिष्ट और गुणकारी चटनी बनाना शुरू करते हैं। करौंदे की चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ 250 ग्राम करौंदे ले लिए हैं। इन्हें अच्छे से धोकर इस तरह से कट कर लिया है और इनकी बीजें हटा दी है। आप चाहे तो बीजों के साथ भी इसकी चटनी बना सकते हैं। करौंदों को हमने अच्छे से काट लिया है। अभी ये करौंदे चटनी बनाने के लिए तैयार है। चलिए चटनी बनाते हैं। हमने एक मिक्सर का जार लिया है। इसमें अभी हम सारे कटे हुए करौंदे डाल देंगे। चटनी को स्वादिष्ट बनाने के लिए हमने यहाँ कुछ चीज़ें ले ली है। इसमें अभी हम दो लहसुन की कलियाँ डालेंगे, पाँच से छः कड़ी पत्ते डालेंगे। हमने यहाँ दो हरी मिर्च ली है, इसे अभी हम इस तरह से काट कर डाल देंगे। अगर आपको तीखी चटनी पसंद हो तो आप हरी मिर्च की मात्रा को बढ़ा भी सकते हैं। इसमें अभी हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। हरा धनिया को हमने पहले अच्छे से धोकर रख लिया था। आधा छोटा चम्मच ज़ीरा डालेंगे, आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच काला नमक डालेंगे। इससे चटनी का स्वाद बहुत अच्छा आता है तथा ये पाचन में भी हेल्प करता है। इसमें अभी हम एक छोटा चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी की जगह आप गुड़ भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी चीनी या गुड़ डालने से चटनी मीठी नहीं होती है, इसका खट्टा मीठा टेस्ट बैलेंस होता है। यदि आपको पसंद ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे पीसने के लिए आप चाहे तो एक से दो चम्मच पानी का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे ऐसे ही पीस रही हूँ। देखिए, चटनी अच्छे से पिस चुकी है, बहुत ही अच्छा कलर आया है। इसे अभी हम सर्विंग बाउल में निकालेंगे। लीजिए, हमारी करौंदे की खट्टी, तीखी, चटपटी और गुणकारी चटनी बनकर तैयार है। इस चटनी को बनाकर आप पूरे छः से सात दिनों के लिए फ्रिज में रखकर स्टोर कर सकते हैं और इसका मज़ा ले सकते हैं। दोस्तों, करौंदे का सेवन आप किसी भी रूप में कर सकते हैं। यदि आप इस तरह से karonde ka achar बनाकर रखते हैं या फिर karonde ka murabba बनाते हैं तो आप इसे साल भर आसानी से खा सकते हैं। यदि आप karonde ka achar और karonde ka murabba बनाने की रेसिपी देखना चाहते हैं तो मैं आपके लिए इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। यहाँ क्लिक करके आप इन सारी रेसिपीज़ को देख सकते हैं और इन्हें बना भी सकते हैं। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस यूज़फुल जानकारी से लाभ हो सके। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे आने वाले नए वीडियोस की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।